कुछ तारकिक लोगा ने कबीर नू केया, वि तेनू कदी मस्जिद देच नहीं देखया तो निमाज पड़न नहीं आउंदा आपनों शायद पता हुए, कबीर दे माता पिता ने इसलाम कबूल कर लिया सी कबीर नाम भी इसलामी है, अरवी दा शाबद है, कौनों पता है कबीर, कबीर कौन है एदी जानकारी सानों रवदास देंदेने, नाम देव देंदेने, जितने भगत बैठें ना गुरुगरन सावदेज, एक दूजे दा जिकर कर देने इस तो मैंनों इस समझ मिली, इस सारे समकाली होएने, एक कोई वकत ही जोएने उमर देए थोड़ा जियां बेद होवेगा दो चार साल, आटदास साल दा, पर होए सारे एक कोई समयन है, चलो एक पुखता सबूत में थोड़े सामने रखने हैं, कबीर दा एक सलोक, हर सो हीरा छाड के करे आन की आस, तेनर दोजक जाएंगे सत भाखे रवी दास, इस सलोक क कबीर दा है, कबीर दे सलोकां देच है, कबीर कहरे ने रवदास बिलकुल ठीक कहरे है, इदी गल मन लो, तस्दिक कर रहे ने, कबीर रवदास दी हां देच हां मिला रहे ने, ते रवदास अपनी बानीच कबीर दा जिकर कर देन, नाम देव, कबीर त लोचन सदना सैं तरे, कह रवदास सुनो रे संतो, अरजी ते सबे सरे, इदोहां दे समकाली होंदा सब त我要 दा सबोत मिलकर, कबीर अपनी बानीच रवदास देरर, रवदास ये दस दिन फानू पता है कबीर कौन है ये कौन है तो बड़ी कीमतियां पंक्तियां ने में थ्वड़ सामने रखा जांके एद बकरीद कुल गव बद करे मानिये शेक शहीद पीरा जांके बाप ऐसी करी पूत ऐसी श्री तेहूरे लोक पर सिद कबीरा जेना ने कदी लड़ी बार धन गुरु गन साब जी महराज दी बानी दा पाठ कीता वेगा ओना दे सामने पंक्तियां आईयां उने जांके एद बकरीद कुल गव बद करे जेदे घर देज बकरीद मनाई जांदी सी और उस दिन गव जबा कीती जांदी सी मानिये शेक सहीद पीरा मजारां ती चद्रा चड़ाईयां जांदी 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 जांके बाप ऐसी करी प्योते ही कुछ करदा सी कवीर दा पिता ते ही कुछ करदा सी जांके बाप ऐसी करी पूत ऐसी स्री तेहूरे लोग पर सिद कवीरा लेकिन पुत्तर नहीं करदा क्यों? पुत्तर दे एलानिया ए बोलने ना हम हिंदू ना मसलमान अलहे राम के पिंड परान भगत कबीर दे बोल मैं हिंदू नहीं है, मैं मुसलिम भी नहीं है पंडत मुछला जो लिख दिया छाड चले हम किछो न लिया मेरा धार्म करेबर पंडत नहीं है और मेरा धार्म करेबर मौलवी भी नहीं है मैं ना दे पिछे चलन वाला नहीं क्योंकि मैं हिंदू नहीं, मुसलमान नहीं पर अल्ला जपन देच मैंनू कोई अतराज नहीं राम राम के नहीं देच मैंनू कोई हर्ज नहीं पर मैं हिंदू मुस्लिम नहीं है तारुकिक लोगा ने एक दिन कह दिता कबीर तुम कदे निमाज पड़न नहीं आऊंदा खुदादा ना लेया कर बंदगी कर रेया कर तेनु कदे मस्जिद इछ नहीं देखे पता है कबीर की केंदने देही महजिद मन मौलान सहज निमाज गुजारे सड़ी देही मस्जिद बन गई सड़ा मन मौल भी बन गई तुसी पज़वकर निमाज पड़ देऊंगे सड़ी काया मस्जिद बन गई भगत पीपाजी केंदने कायो देवल कायो देवल कायो जंगम जाती कायो दूपदीप नहीं, बेदा कायो पूजो पाती, मेरी काया देवल बन गई है, देवता प्रगट हो गे है, काया हरी मंदर बन गई है, मंदर दिछ ईसवास्ते जाना है, किसे जिन जिन्दगी हरी मंदर बन जाए हरी मंदर रेव सरीर है तो स्विच सच्चे कावाद से मस्जद देख इस स्वास्ते जानाय cooking ce दिन जिन्दगी खानाय हुदा बन जाया गुरुद वरे इस स्वास्ते जानाय कि दिन जीवन गुरूदा रूप हो जाए ते गुरु मान नल के दे मेरा अपना ही रूप है खालसा मेरो रूप है खास खालसे मैं हूँ करोने वास मंदर मस्जिद के स्वास्टे जाने हैं परमात्मा याद आवे पर यकीन जानो जिदी जिन्दगी हरी मंदर हो जाया उन्हों वेक के भी रभ यादाम दा एस वास्ते इसी अरदास देचे शबद एड कीते हुने सेही संत गुरु मख पयारे मेल जिन्हा मिलेया तेरा नाम चेते हावे जिन्हा दी जिन्दगी हरी मंदर हो गई जिन्हा दा जीवन गुरु वरगा हो गया और गुरु माहन लकवे मेरा है मेरा अपना ही रूप गुरु दवारे गया हो या उस दिन सफल समझ लो जिस दिन मनुख गुरु दा रूप हो जान दे उस तो पहले नहीं उस तो पहले रस्ते चेया अजे पहुंचे या कोई नहीं मंदर गया हो या उसे दाई सफल जिदी जिन्दगी हरी मंदर बन जाए निमाज पड़ी हो योसे दी सफल जिदी जिन्दगी खाना खुदा बन जाए बगत कबीर इस तरह कहने हैं देही महजिद मेरी देही मस्जिद बन गई है तो मुक्तसर में अल्सकना जिस दिन नौनिद नाम प्रगट हो जाए काया हरी मंदर बन जाए बगत पीपा जी एही कह रहे हैं काया बावखंड खोज ते नौनिद पाई नांकच आएबो नांकच जाएबो राम की दुहाई काया दी खोज करदेयां करदेयां नौनिद वस्तु सानु प्रापत हो गई ते नौनिदियां कीने नौनिद अमरत प्रगट का नाम देही में इसका बिसरा तो हुण मैं मूल नुक्ता थोड़े सामने रखा हैं खोजी बिरतियां ते मनुक कुल जनम तो ही ने है इदी अक खुल दिये ते कुछ लब दाए कुछ तलाश कर रहे है जीवन भर तलाश कर दाए मनुक्त खोज खोज के जो लबे है उसनल त्रिपती नहीं होई ते त्रिपती किमे होनी है इस दपता भी कोई नहीं त्रिपती नोरजेवा केने जो रज जाए राजा है हर मनुक राजा होना चन्द है जो बुखा उन्हों बुखारी केने जो रज गया है राजा राजे दे अर्थ इंडन है राजे दे अर्थ हुकमरान नहीं है प्रभजी तेरी दाती राजा कि प्रभु तेरी दातनल में रज सकना जो रज गया है त्रिपत हो गया है राजा और जिस दिंदर मंग चली रही है चली रही है बिखारी है मंग तर एक गाथा है एक सूफी संद उन्हों कि दरे पिंड़ दे वसनी का ने केया तू अकबर कुल जा सडे पिंड़ देच मदर्सा नहीं है सकूल नहीं है ते तेरा मान सनमान बड़ा है तेरे कैन अल अकबर ने सडे पिंड़ देच मदर्सा बना देना है बच्चेयां दी पड़ाईदा साधन हो जाना है तो जा ये फकीर सुते से सवेरे पहुँच गया और उदों अकबर दुआ देशी और कह रिया सी हे खुदा मुन ताला तु मेरा राज पाठ होर वदा मेरे खजाने होर भर मेनो ताकत होर दे मैं विश्व जेतू बना इस तरह ओं मंग रहा सी फकीर केंदे है मैं ते राजे को लाया सी ते बुलेखे नल मंगते को लागें ते आप प्या मंग दे ते आप मंग रहा है जो वापस होया अकबर नो भी महसूस होया कोई आया है पिछे और मुड रहा है देखे आ पिछे महान सूफी संथ हजर नजाम दीन दचेला रोके आ फकीर साई आयो दसो कोई कम की चाहिदा है कि लिए कुछ नहीं चाहिदा हूँ जिस तो तू मंग रहे हैं न उसे तो मंगागा जा तू अपना कामिका जिस दे अंदर मंग जा रही है मंगता है जो रज गया है राजा है कि स्वास्ते गुर्बानी कहें दिए मंग रजेवा लब रहे हैं हर कुछ भी नहीं लब रहे है तृपती लब रहे है खोज रहे है सब तों पहले मंग ने खोज दा कम जमीन तु शुरू की था जमीन ने आनन दिता है धान दिता है तरह तरह दी मैधनियात जो ली दिच पाई ए जमीन अजेवी बहुत कुछ दे रही है लेकिन मनुक रजेया नहीं है नहीं त्रिपतो है फिर मनुक इन्हे पहाड़ां दे सीने चीरे पहाड़ां दे चों सोना मिलेया चंदी मिली, हीरे मिले, जवारात मिले मुंगे मिले, नीलम मिले, पन्ने मिले, लोहा मिले, तांबा मिले, बड़ा कुछ पहाडा ने मनुख दी जोलीज पाया है और दे रहे हैं लेकिन मनुख रजया नहीं है, पहाड भी नहीं रजा सके, जमीन भी नहीं रजा सकी फिर मनुख ने सागरां दे पाणी नू छाने है समंदर नू छाने है तरा तरां दी सववात मेद नियात सागर ने भी मनुख दी जोली जबाई है बहुत कुछ पाई है और बहुत कुछ सागर भी दे रहे है लेकर मनुख नी रजे है इन्ना वड़ा सागरतिन हिस्से समुंदर एक इस जमीन है ना इस समुंदर मनुखनों रजा सके है ना इस धर्ती ना इस पहार फिर मनुखदिया नजमा नजना जेडिया ने आसमान ते गई है सब तो नेड़े ग्रह सी चंद्रमा तो फिर एस सोचे है शायद उत्थों कुछ लब दे और असी माला माल हो जाई है उस वकदिया दो हकूमतां रशिया ते अमेरिका सैकरे सैंटिस्ट दिन रात दिमाग खपांदे रहे हजारां टेकनेशन जुडे रहे अरबां खरबां डालर खर्च होए दो मुलकां दे चोटी दे स्याने सैंटिस्ट दिन रात मगज़ खपाई कर दे रहे कितने इंजिनियर कितने टेकनेशन कितनी लेवर दिन रात लगी रहे अरबां खरबां डालर दो मुलकां दे खर्च होए तां किदरे मनुख एक दिन चंदरमा ते पहुंचन दे सफल होया जिस दिन मनुख दे पैर चंदे टिकेसन सारी दुनिया देच हुलास दी लेर दौड़ गई सी दुनिया बहुत खुश मनुख चंदरमा ते पहुंच गया है उना दिनादेच एक महान उर्दूदा माया नाज शायर जिन्दा सी जिगर मुरादा बादी हुणते नहीं है उदी जबान चो एक बॉल निकले है आसमानों की तमन्ना करने वाले जमी भी हाथ से जाती रहेगी तु चंदरमा ते रहन दी कोशिश कर रहे है ते नहीं ते जमीन दे रहन दी जाच नहीं आई जे हो जियां दा नर्क तु जमीन ते बनाया है जियां दा नर्क तु आसमान ते बनाएंगा हुर्की करेंगा उत्थे भी वित्करे ले जाएंगा उत्थे भी खोन खराबे ले जाएंगे उत्थे भी तु अपना हंकार ले जाएंगा उत्थे भी तु जात पात दे जगडे रे जाएंगा उत्थे भी फोका हंकार ले जाएंगा चंदरमांदी धर्तीनों भी खोन नाल रंगेंगा हुर्की करेंगा आसमानों की तमन्ना करने वाले हैं जमें भी हाथ से जाती रहेगी पावे अरबां खरबां डालर खर्च होए पावे कई साल मेंनत हो ही तिस्यानियां सानियां ने सिर्ख पाया और ले आये उत्थों की मुठी बर रेत ही ले आये और कुछ नहीं उमेरेत देखी ए मेरे देखके दंग रहेगे मैंके हद दोगे इसे ते अरबां खरबां डालर खर्च की ते ए मुठी बर रेत लें दी भारत देख भी और रेत दिखान वास्ते ले आये सन प्रगती मैदान देख एक महीना पाई री सी लोकी लेन लाके वेक देश बड़ी लंबी लेन चंद्रमा दी मिट्टी मैं के हद दोगे एनना खर्च इतनी मैनत लेंदी मुठी भर रेत मिट्टी और मनुखदिया निगाहा मंगल तेने शनी ते अग्ये ने चंद्रमा तो तो कुछ नहीं मिलिया शयद अग्वों कुछ मिले तो हो रग्ये जान दी कोशिश पे कर देने धन गुरु नानिक देव जी महराज दी बानी केंदी किद्रे भी चला जा तेरी लोडा दी पूर्ती हो जाएगी सुख नहीं मिलेगा नहीं मिलेगा ना जमीन ते मिलेगा ना आस्मान ते मिलेगा ना चंद्रमा ते मिलेगा ना मंदल ते मिलेगा देश बदल ले, कहर बदल ले, मुलक बदल ले मजब बदल ले, जाद पात तू बदल ले, शेहर बदल ले सुखनी मिलेगा सिर्फ लोडा दी पूर्टी होगे फिर किवे मिलेगा, कितों मिलेगा तो साहिब के इन्दने एक है जगा ऐसी अगर तू खोजें मिलेगा खोज कर देयां उज नहीं लेकिन मिलेगा ओ कि थे जितों मैं खोज करा ते रज जावा साहिब के इन्दने इस मन को कोई खोजो भाई मन खोजत नाम नावने दपाई अगर दस हजार किदरे सत्संगी बैठे है उनके से भी धार्मक मंदर देच कोई एक कद होंदा है मन दी खोज करन वाले है बाकी नहीं कोई एक कद है एक गिनती है निराशा जनक है इस वास्ते हजारां साल पहले भी कोई करोणा ची कद भगत होंदा सीरा बनल जुड़े होया आज भी उतने ने मैं यह नहीं कहेंदा धर्ती खाली है आज भी हैं पर छे अरव दे करीब जमीन ते मनुख पै वस देनें छे सो मनुखां तो ज़्यादा नहीं आउनगे बस इतने हैं यह ते कुछ भी ना होई यह ते ओस्त कुछ भी नहीं है यकीन नहीं बजडा के मन दे चाओं सुख मिलेगा अनंद मिलेगा महारस मिलेगा खेड़ा थे खुशी मिलेगी भगतां संता ने थे ऐसा के ऐशा नूँ अवतार थे एही केंदे रहा ने लोडा दी पूरती बारों कर आतमक अनन तु अंदरों ले खुशिया तु अंदरों ले खेडा तु अंदरों ले इस मन को कोई खो जो भाई मन खो जत नाम नाउने दपाई नजाम हैदराबाद ने बहुत वड़ा मुशायरा रखे उस मुशायर च मिर्जा गालब भी पॉँचिया सी पुरानी गल ते गालब अपने जमाने दा बड़ा माया नाज शायर सी एक बालब भी कहिंदा है के गालब नू पढ़के मैनू पता चले है के मनुख दा दिमाग कितना उच्चा सोच सकदा है पर इनू पढ़के मैनू होसला मिले है के मनुख इतना गैराईच भी जा सकदा है इतना बुलंद भी जा सकदा है जिड़ी गल उच्ची होएगी ओ गैरी भी होएगी जिस द्रखत ने अपनिया शाखामानो आस्मान तक ले जाना है उन्हों अपनिया जड़ा पाताल तक ले जानिया पेंदिया इधे रब्बी नहीं है जो द्रखत गैरा नहीं जा सकदा वो द्रखत उच्चा भी नहीं उच्ची भी नहीं और जो उच्ची नहीं वो गैरी भी नहीं एकवाल केंदा इस बंदेनों पढ़के मेनों पता चले है कि मनुक इतना गहरा भी जा सकता है इतना बुलंदियानों भी छू सकता है लेकिन आर्थिक ताउरते खुद्दार होन करके बड़ा मुफलिस ची गालिब अतियंत मुफलिस मुशायरे तो बार आयात एक खानवार पहाडां दे सीने चीर के हीरे लबदा हुदा अजेवी गोल कुंडा दियां पहाडियां दिच लोकी लबदेने भारत दिच एक शेर दाना है पन्ना मद्दे भारत दा शेर वो शेर दाना है पन्ना कोई ती हजार बंदे उना दा धंदा ही है, उत्थे हीरे पन्ने लब दे रहें दिन पहाडा चा, मिल देने, चोटे-चोटे थे, कोई धेरे आनों मिल देने, कदी कदाई किसे नो वड़ा भी लब जांदे, उस शेहर दा ना आई है पन्ना, एक कम धंदा ही है, ती हजार वादे नेडे भी इस तरह दे खोजी बंदे, पहाडा धी खुदाई करके लब दे रहें दे, उस खानवार ने गालिब नो केया, तु मेरा शागर्द बन, मैं तेनों दसांगा, पहाडा धे, सीने चीर के हीरे के में लब देने, पन्ने के में लब देने, जवाहर के में माल हो जाएंगा, गालिब कें लगा मित्रा, फिर तु मेरा शागर्द बन, मैं तेनों दसांगा, अपना हैं सीना चीर के खुदाई कलाम के में लब देनों दसांगा, तु मेरा चेला बन, बड़े कीमती बोल उसने आखे ने, सुखन क्या कह नहीं सकते, जोया हूं जो जोह जिगर का, जिगर क्या हम नहीं रखते, जो खोदें जाके मैदन को, कहिन दा, पहाड़ां दे सीने ते मैं तां चीरां, जो मैं अपना सीना ना रखताऊं, तु चीर पहाड़ां दे सीने, चमक दे पत्थर तेनों मिलनगे, मैं चीरांगा, अपना सीना चमक दोया, खुदा मेंनों मिलेगा, रब्वी नूर मेंनों मिलेगा, रब्वी ज्ञान मेंनों मिलेगा, हिंदुआ नू समझान दा ते कैन दा ढंग नहीं आया, भई हनु मान ने अपना सीना चीरेया, और राम नू प्रगट कीता, गल ओई हनु मान दे नालवी जो गालब कह रहे हैं, पर मितिहास जोड़ देता है, कहें देने, परसन होके, खुश होके, सीता ने अपने गल्चो मोतियां दी माला उतार के हनु मान नू दे देती, वित्वु मदद बहुत कीती, सेवा बहुत कीती, एल है, ताज पोशी दे सम ए बारों दो पत्थर चुकले आया, ते माला दा एक मोती कड के न, पत्थर ते रक के तोड़ दाय, फिर दूजा तोड़ दाय, फिर तीजा तोड़ दाय, सीता दी जवान चो निकले आ, वानर है आगर, बंदर नहीं सी, जनू जंगली मनोखसी कहें देया, वन नर, जंगल दे चरेणवाला नहीं, पिंड दे चरेणवाला नहीं, वानर, वन दे चरेणवाला, बन दे चरेणवाला, बन नर, जंगल दाद में, जंगल दे चरेणवाला, बंदर नहीं सी, मनुक सी, और इस तरहं दी, उच्ची जिनगी ती सोचनी, किसे मनुक दे नाली, उमीर जोड प्रीज आ सकती बंदरा नाल नहीं। सीता ने किया हनुमंत इतनी कीमती तेनु में माला दिती। और ये माला रामनों भी बड़ी प्यारी। उन्हाने तुफा जान के मेंनों दिती ते मैं तेरी सेवा ते खुशो के तेनु दिती। तु मेरे सामने इस माला दि दिती होई सवाद दि तोहिन कर रहे हैं। तोड़ी जा रहे हैं। क्यों। हनुमान के इनन में राम देख रहे हैं दिछ राम है के नहीं। तो सीता के इतनी समझ होनी चाहिए ये जड़ चीज दिछ राम नहीं होंदा। मोती जड़ ने जड़ दे चराम नहीं होंदा इतनी ते समझ होनी चाहिए दिया माला चुक्के परेपो आई कहने ले कि जे दे चराम नहीं तो फिर मैं की करना है एलो फिर तो सीतावी पड़ी लिखी सूजवान कहने ले कि हनवन इस सरीर जड़ है पंजें दे पंजें तत जड़ने अगनी जड़ है पाणी जड़ है प्रितवी जड़ है आकास जड़ है पवन जड़ है ते पंज तताँ दे शरीर है ते जिस दिच राम नहीं है तो कहने दाओ मैंनो नहीं चाहिए रप तो फिर इस शरीर क्यों रखे है, यह भी जड़ है, इन्हों क्यों चुकी फिर ना, वो थोड़ी रोस दे चाहिए, भे एक ते गलती कीती इसने, मैं इतनी कीमती सौगात देती इसने तोड़ी, ते उल्टा हा, जड़ी गल कर रहे हैं और ना समझी दी है, ना समझी दी नहीं कर रहे हैं से, यह शरीर जड़ है, पिर यह क्यों रखे होया है, हनु मान कहिंदा, मां गल सुन, अगर शरीर देच राम नहीं, तो मैंनो इस शरीर दी भी लोड़नी, मैं दे भी टुकड़े कर दे हैं, कहिंदने इतना जजबियान अल भरे है, वो थी रॉम रॉम जबान ब कई दफा जजबे इतने उमड़ देने, प्यार अंदरों इतना उमड़ दा है, उन्हों एक निकी जए ज़वान प्रगड़ करन देच असमर्थ हो जान दीगे, जैसे पिछे हड़ आ रहे हैं, पानी दा, तो उन्हों किदरे एक इंच पाइप देच जो है, लंगाईए उस गुजारिये किते हैं, एन्ना पिछे हड़ आ रहे हैं, जजबेयां दा हड़, भावनावां दा हड़, प्रेम दा हड़, जद उचल पेंदा है, इस जबान छोटी पह जान दीगे हैं, एक एक रौम रसना बन जान दीगे हैं, मैं गरंथां दिच पड़े ऐसा से, पर मेरी तरक बुद्धी रहे बचपंत में मंदा ने सी, ऐसा में मंदा ने सी, पड़ेया में स्वामी रामतीरत बारे वी सी, पड़ेया में संथ बाबा अतर सिंग बारे वी सी, सेवादार रात नों संथ बाबा अतर सिंग दे कमरे चला गया, गया ए स्वास्ते, कमरे चो अवाज आ रही सी वाहे गुरू वाहे गुरू ते सेवादार ने सोचया बाबा जी ते सौरे ने नेंदे चने कोई होर आदमी चला गए अंदर वाहे गुरू वाहे गुरू जप रहे है ते बाबा जी दी नेंद खराब करेगा किसे होर जगा उसनों बैठना चाहिए दरे इस बुले देखे सेवादार संत अतर सिंजी दे कमरिच चला गए। उन्हों मैं कहा हूँ जितु नाम जपनावी एतबारा के बैठ किसे और कमरिच बैठ जिते बाबाजी सुते बैन उते जबदा बैन। और कमरिच की देखता कले बाबाजी ने और सरीर देचों आवाद आ रही है वाहे ग्रूव वाहे ग्रूव मुह बंद से एक-एक रोम रसना बनी होई से। रोंगटे खड़े से। अब यासियां कोल मैं सुनेया और ये भगत मालिच पड़ेया लेकिन विश्वाश नहीं बज़दा से। फिर इना अखान एक-दो पुर्श देखे ने और अजेवी मौजूद। जिनादी में ए दशा देखी। जिनादी में एह हालत देखी। ऐसी हालत देखके सबतों पहले जो मैंनों दिखाई देता अपनी भूल दिखाई दिती, अपनी मूर्खता दिखाई दिती। मैं का नहीं, यह जो बाणी कह रही है, गुर्मक रोम रोम हर रहावे, गुर्मक इतना जज़बेयान अल भर जानदा, इतनी भावनावान अल भर जानदा, एक जबान छोटी पह जान दिये, रोम रोम रसना बन जान दिये, धन गुरु अरजन देवजी महराज ने एक थांते फर्याद किती ये, कोट करन दीजे प्रभ स्वामी, हर ज़स सुनिये, अब ना सी राम, तुँ दो का न दित्तेने मैंनों, एक कोई थां मैं तेरा ज़स सुन सकदा, चारों पासे जित्ते भी पुराण रहीं, कुराण रहीं, किसे भी संद दे कलाम रहीं, एप्रभु तेरी सदा गुंजरेई होवे, तेरा तेरे नाम दी चर्चा हो रही होवे, मैं सुनना चन्ना, तुँ सिर्व दोई का न दित्तेने, कोई जगा मैं सुन सकदा, गुरु चारों दीजे प्रभ स्वामी, ये प्रभ मैंनो क्रोणां कानदे है, एनना दो कन्ना अल गलनी बनदिश, की करोगे, की करोगे, हर जस सुनिये, अवना सी राम, तेरे जस देच इतना अननंद, अनंद, अनंद दा सागर है, पर की करा कन्ना दे, दो कटोरे बड़े छोटेन मैंनू करोडाँ करन दे मैं हर पासे सोना और उस लंबे चोड़े सबद सद्गुर्ने मंगे मैंनू करोडाँ जबान दे की एक जबान दिति तेरे नाम जपन देजी इतना रस इतना अनंद एक कोई जबान तो दे दिती मैंनो करोडां दे पाहिगुर्दास भी ऐसा कहें दे कहें दे ने करोडां ही रोम ने सरीर दे बन जांदे ने इक-एक रोम रसना बन जांदी गुर्म ख रोम रोम हर देहावे तीडी गडवाल दा राजा ते स्वामी राम तीरत नू पागल समझ बैठा सी ओदे भी रौम रौम दे चो राम दी धुन निकली सी राध दा वकत उन्हां दे मैमान काने ठेरे होया ठेराया हुनाने पर इस धुनी सुनके राजा भी हैरान होया मैं कोई पागल बंदा ते नहीं वाड़ लेया किसे पागल बंदे नाल ते दोस्ते नहीं कर ली मैं ये प्रोफेसर पूरण सिंग ने सारी वारता लिखी स्वामी राम तीरत तो कैंतों मराद जद रौम रौम दे चाहो राम दी धुन प्रगट होई ता हाथ जोड़ने पैगए सी तानोवी सी हाँ शरीर भामे जड है हनुवंत इस जड दे विच्वी राम है भामे पत्थर जड है उस विच्वी राम है कोई ऐसी जगा नहीं जेदिच राम नहीं है राम तो बिना कुछ भी नहीं है सब कुछ थे राम देचे, सब कुछ थे प्रमात्मा देचे, उत्थे सीतां दे हथ जोड़ गए, गालब कहिंदा है सुखन क्या कह नहीं सकते, जोया हूं जो जोहर का, जिगर क्या हम नहीं रखते जो खोदें जाके मैदन को, पहालां दे सीने में तांची राज में अपना सी नहीं रखता, जदवी प्रभूदा नाम प्रगट होंदा है, अपने सीने चोई प्रगट होंदा है, खुदाई करनी पेंदी है, ठीक है, मनुक ने जबीन दी खुदाई कीती, ये जमीन ने बड़ा अनधन दिता है, पहाड़ा ने बहुत कुछ दिता है, सागर ने बहुत कुछ देता है और दे रहे है आसमान तो अजे ते भामे मनुक मिटी ले आए पता है कल की ले आवे लेकिन जो कुछ भी ले आएगा लोडा दी पूर्ती होवेगी अनंद नहीं मिलेगा सुख नहीं मिलेगा होते उस दिन मिलेगा जद जीवन दिछ खोज करेगा तो किस धांगनाल करिये इसनों लड़ीवार में शाम दे समय थोड़े सामने रखना है ताके थोड़े विच कोई एक काद भी फैसला कर ले विए मैं उन्हें इस तरह दी खोज करनी है करनी है तो फिर एक कथा कीती होई सफल हो गई कीता हो या सत्संग सफल हो या क्योंकि बु जमीन देशी लबदार है जानता है बार ही लबदार रेंदा अपने अंदर चात नहीं मारता है मैं एक दफ़ा फिर दो रहा हूं पदारत लबना है बारों लबना पैगा लबना चाहिए पर मातमा लबना है अंदरों लबना पैगा बारों नहीं मिलेगा बाहर टोले सो भर गुरुत एक बादल सहिव जी महराज के निन काहे रे, बन खोजन जाई, सरब निवासी सदा अलेपा, तो ही संग समाई। फिर मन जोद सरूप हो जांद है, मन तुँ जोद सरूप है, अपना मूल पचान एक होज किमे करिये, धन गुरुनानिक देव जी महराज दस देने, समझान देने, ए लड़ी वार विचार, दास शाम दे समय थोड़े सामने रखेया करेगा, कल फिर इसे तरीके ना लाजरी ब करेगा करेंगे